मैं आप लोगं के एक अच्ची कबर सुनाता हूँ मुझे एलन्टी कंस्रेक्शन कंपणी में काम मिला हैं मैं आज से काम में जा रहा हूँ अच्चा जाके आएए ठीक है मैं निकलना हो बेटी पापा काम में जा रहा है पापा आते समय मेरे लिए चोकलेट लाइए ओ सब लाता हूँ पापा की ताड़ा बोल, ताटा, ताटा पापा आप लोग अभी अभी इस कंस्रक्शन साइट पे काम करने के लिए आया हैं इसलिए काम करते समय कैसे सावधान रहना है इसके बारे में हमारे सेफटी इंजिनेर तुम लोगों को अच्छी तरह से समझाएंगे आईए, मैं आप लोगों को सेफटी इंडेक्शन रूम ले जाता हूँ सब लोगों को प्रणाम प्रणाम सर्जी इस L&T ECC कंपणी में सुरक्षिता को प्रामख्य दिया जाता है आप में कुछ लोग पहले से ही L&T Construction कंपणी में काम करते होंगे और कुछ लोग नए नए आये होंगे अब मैं आप सब लोगों को साइट में काम करते समय कैसे सुरक्षित नियम लेना है इसके बारे में समझाता हूँ आप सब लोग सावधां चे सुनकर इसके बारे में अच्छे तरह से समझे हम सब लोग क्यों काम करने आते हैं? बोलिए क्योंकि मेरे परिवार कुछ रहना है, कमया तो ही खा सकते हैं सर जी बिल्कुल ठीक कहा अपने अपने बच्चों की भविश्य के लिए और हमारे परिवार को खुछ रखने के लिए ही हम लोग काम पे आते हैं पर ये सब ठीक तरह से होने के लिए तुम लोग साइट में सावधान से काम करके घर लोटना है अगर सावधान से काम ना करें तो खत्रे आ सकते हैं इस वजह से जो लोग काम करते हैं परिशन में पढ़ सकते हैं असावधानी के कारण काम करने वाले लोग कैसे आतंग में पढ़ सकते हैं, जानना चाते हो? पहला, सुरक्षन ना होने के कारण काम करने वाले लोग हाथ या पेर गवा सकते हैं कभी कबार खत्रे के कारण जान भी जा सकती है खत्रे से लगे हुए चोट बहुत धर्दायक और परेशानी देती है दूसरा, धुरगटना में चोट लगा हुआ आदमी चोट पूरी तरह कम होने तक काम पर नहीं आ सकता इसकी वज़े से कमाई नहीं रहेगी उपर से इलाज करने के लिए अपना ही पैसा खर्च करना पड़ता है तब उसका परिवार भूकी रह जाती है बच्चों की पड़ाई भी रुख सकती है तीसरा, दूरगटना के वज़े से आदमी अर्चन हो गया तो बाद में काम मिलना मुश्किल हो जाता है इसकी वज़े से उसका भवश्य प्रशनात दखो सकती है दूरगटना के वज़े से चोट लगा हुआ आदमी ही नहीं बलकि उसका पूरा परिवार दुख सागर में डूप सकता है इसलिए साइट में सावधान परकने के बारे में मैं आप लोगों को समझाता हूँ पहले सुरक्षा करने के सादुनों के इस्तमाल के बारे में मैं आपको समझाता हूँ हमारे शरीर में अती मुख्य भाग है सर सर का सुरक्षा करना अती अवक्षक है हमारी construction site में सर की सुरक्षा के लिए safety helmet पहना ज़रूरी है इस helmet के बगएर construction site में कहीं भी घुमना मना है और उस helmet को सर पर अच्छे तरह adjust करके पहना ज़रूरी है काम करते समय कुछ भी किरने पर ये helmet चोट लगने से बचाती है helmet के रक्षना के बारे में समझ गए ना? अभी welding करते समय आने वाले आतं को और कारपेंटरी काम करते समय निकलने वाली चूर्न और धूल से आखों को सुरक्षा करने के बारे में हम अब देखेंगे हमारे आखों को रक्षना देने के लिए साइट में अनेक उपकर्णों को इस्तमाल करते हैं उन चीज़ों को कहा और कब इस्तमाल करना है इसके बारे में आप लोगों को बताता हूँ इस चीज़ को कहा इस्तमाल करते हैं क्या कोई बता सकते हैं? welding करने के समय बिल्कुल ठीक कहा, बिल्डिंग करते समय, फेस शील्ड को मुख में पहनना है, इसे हेलमेट के साथ भी पहन सकते हैं, इसमें लगा हुआ काला शीशा खतरनाख किर्नों से हमारे आँखों को बचाती है, यही फेस शील्ड है, इस शीशे को हमें कार पैंट्री, ग्राइंडि मिलती है यह है goggles यह आँखों के रक्षना के लिए है concrete या chipping करते समय यह पहनना जरूरी है इन सब उपहरनों को हर एक जगह पर पहन कर सुरक्षिता से काम करना है आँखों के रक्षन के बरमे समझ गया ना हमारे construction site में cement इस्तमाल करते समय या रेत या मिट्टी इस्तमाल करते समय या सफाई करते समय हमें नोस मास्क पहनना बहुत जरूरी है क्योंकि इस तरह की जगग पर ज्यादा धूल या केमिकल पौडर हो सकता है इसके वज़े से सांस लेते वक्त ये सब अंदर जाकर रुदय संबंद व्यादी आने की खत्रा है उससे बचने के लिए नोस मास्क पहनना बहुत जरूरी है बच इतना ही नहीं नोस मास्क को अच्छी तरह पहनने का खयाल भी रखना चाहिए नोस मास्क के जरूरत के बारे में आप लोग समझ गए होंगे कंस्रक्शन साइट पर मेख और लोह चीजों के वज़े से पैर में चोट लगने से बचाने के लिए रक्षन लेना है इसलिए जूते पहना जरूरी है इसी तरह कॉंक्रीट और चीकर ज्यादा रहने के जगख पर काम करते समय गंबूट पहनना जरूरी है क्यूंकि सिमन्ट ज्यादा रहने के जगख पर पाम बहुत दिर रखने पर त्वचा संबंदित व्यादे आने की खत्रा है उससे बचने के लिए हमें गंबूट की आवक्षकता है पैरों की रक्षना के बारे में आप सब जान चुके हैं ये क्यों इस्तमाल करते हैं क्या कोई बता सकते हैं? हाथों की रक्षना के लिए हाथें हमरे शरीर की एक मुख्य भाग है हमें साइट में काम करते वक्त हाथों को बचाने के लिए विविध हैंड ग्लोस इस्तमाल करने पड़ते हैं उन्हें कहां और कैसे इस्तमाल करना है इस बारे में देखते हैं पहले cotton glove with leather palm को चीजों को उठाते समय उधारन के लिए लोह चीजों और pipe जैसे चीजों को एक जगह से दूसरी जगह को ले जाते समय इस्तमाल करना है leather glove को welding और gas cutting जैसे काम करते समय इस्तमाल करना चाहिए और उसके संबंदित काम करते समय इसे ज़रूर पहना चाहिए PVC और rubber glove को cement concrete करने के जगह पर और रसायन संबंदित चीजों को इस्तमाल करते समय ज़रूर पहना है इन hand gloves को ठीक तरह से इस्तमाल करके हाथों की रक्षा करना है construction site पर diesel generator और compressor जैसे यंत्रों के जगह पर काम करते समय ध्वनी कालुशे ज्यादा रहता है इस ध्वनी कालुशे में ज्यादा देर काम करने से कानों को भगिरता आने की खत्रा ज्यादा है इसलिए कानों की रक्षना के लिए ear plug और ear muff को जरूर इस्तमाल करना चाहिए और अब site में उँचे जगहों पर काम करते वक उपर से नीचे न गिरने के लिए कैसे सुरक्षा लेना है क्या किसी को मालूम है safety belt लगा के ही काम करना है ठीक कहा आपने इस safety belt को किन किन जगह पर कैसे इस्तमाल करना है मैं आपको बताता हूँ हमें उँचे जगह पर काम करने के समय गलती से नीचे गिरने से बचाने के लिए हमारे बदन पर इस safety belt को जरूर लगाना चाहिए अच्छा अब तक हम लोग सुरक्षा साधनों को इस्तमाल करने के बारे में जान चुके हैं हर येक आदमी खुद को और दूसरों को किसी भी तरक की तंग ना करके सुरक्षन से काम करना बहुत जरूरी है इसलिए हर ये एक आदमी को कितने ध्यान से काम करना पड़ता है इस बारे में सीधे साइट में जाकर देखते हैं सब लोग मेरे साथ चलिए साइट पे चलते हैं वहाँ पे देखिए इस तरह दो मीटर और उससे ज्यादा उंचे पर काम करने के समय सेफटी बेल्ट को पहनना बहुत जरूरी है सिर्फ पहनना ही नहीं इस सेफटी बेल्ट में जो लैन्याड है उससे हमारे सिर के उपर हमारे बदन के वजन को तोलने की तरह एक स्ट्रॉंग स्ट्रक्चर से निर्मान करना चाहिए क्यों सिर के उपर ही निर्मान करना है सर? क्योंकि ये लान्यार्ड अगर नीचे निर्मान करें तो लान्यार्ड की उंचाई दो मीटर रहने की वज़े से हम दो मीटर उंचाई से नीचे गिर सकते हैं ऐसे गिरने पर बाकी स्ट्रक्चरों पर गिर कर चोट लग सकती है इसलिए उसे सिर के उपर ही निर्मान करना चाहिए उदर देखिए वो आदमी जो पहना हुआ है उसे फुल बॉडी हॉर्न्स करके बोलते हैं इससे हम उपर से नीचे गिरने के समय हमारे बदन के वजन के सा साथ वह भी स्टिफ रहके चोट लगने से बचाती है आप लोग वहां देखिए वहां एक टावर एरक्षन चल रहा है ऐसे खतरनाक स्थिती पर काम करने के समय वे लोग डबल लांड याड करके एक स्पेशल सेफटी बेल्ट को लगा कर काम कर रहे हैं ऐसे समय में उपर ज चलने के वक्त सेफटी बेल्ट को कैसे इस्तमाल करना है बोलिए सर जी उन जैसे जगह पर चलने के समय हमें लाइफ लैन इस्तमाल करके एक जगह से दूसरी जगह पर चलना चाहिए उदर देखिए वहां काम करने वालों को सेफटी बेल्ट बानने के लिए जगह ही नहीं ह इसलिए वे दो स्ट्रॉंग पॉइंट्स को रस्ती बानकर उसको सेफ्टी बिल्ड को बानते हैं ऐसे करने से एक जगह से दूसरी जगह को आसानी से जा सकते हैं गलती से गिरने पर भी वह रस्ती उन लोगों को बचाती है इतना ही नहीं वह रस्ती 8 mm का वायर रोप या एक इंच का पॉली प्रोपलेन रोप होना ज़रूरी है उस रस्ती को 15 डिगरी के एंगल में बानना चाहिए क्या हुआ? अच्छा हुआ देखें आप लोग इस फ्लोर ओपन के नीचे सेफ्टी नेट बानने के वज़े से वह नीचे नहीं गिरा सेफ्टी नेट में गिर कर बज गया इसी तरह उपर से गिरने वाली किसी भी चीज़ को नीचे काम करने वाले आदमियों के उपर गिरने से ये सेफ्टी नेट सुरक्षित से बचाती है वहां देखिए आदा कंस्ट्रक्षिन किया हुआ लिफ्ट शेर ओपनिंग और ये सी डक्ट जैसे निकाला हुआ ओपनिंग में बैरिकेशन किया जा रहा है इस तरह के ओपनिंग को कवर करके बंद करना चाहिए आईए हम सब नीचे चलते हैं देख लिया तुम्हें नीचे गिरने से ये हैंड रंज बचा लिया हमें सीडियों पर चलते समय पर्मनेंट हैंड रंज नहीं होने के कारण इसी तरह के येक मीटर तक मतलब हमारे कमर के ऊपर तक ऐसा रक्षन बनाना अवश्य है देखिए इस तरह के लूस मेटिरियल फ्लोर एज़ पर नहीं रहना है हमारे पैर लगकर वहां से नीचे गिरने की बहुत चांचस हैं इसलिए जिदर भी ऐसे चीजें हो सकती हैं वहां पर गाड राइल्स और टोगाड रखना जरूरी है इतना ही नहीं फ्लोर एज़ के पास चीजों को रखना गलती है उन्हें एज़ से थोड़ी दूर तक रखना चाहिए सर जी वहां पर थोड़ी लोग कोद रहें वैसे शुती में हमें कैसे सुरक्षित लेना पड़ता हैं समझाईए आये हम वही जाके देखते हैं साधारने धर्ती के नीचे एलेक्ट्रिकल केबल, गैस लाइन, वाटर लेन जैसे कनेक्शन्स हो सकते हैं खोदने से बहले उस जगह पर नल लेन या गैस लेन है या नहीं खोदने की जगह सुरक्षित है या नहीं ये सब अपने सूपरवाईजर से पूछ के बाद में खोदना जरूरी है उनके अनुदेश के अनुसार ही काम करना है उधारन के लिए येलेक्ट्रिकल वयस अगर है तो वहाँ इंसुलेटर क्रोव ही इस्तमाल करना चाहिए इससरा कोई भी गल्ती से अंदर ना गिरने के लिए खोदे हुए जगह के चारों और बैरिकेशन लगाना जरूरी है खोदे हुए जगह को दिखवाने के लिए चेतावनी बोड और रात में देखने के लिए एलेक्ट्रिकल लाप्स लगवाना जरूरी है देखे न, खोदा हुआ जगह से निकला हुआ मिट्टी को कम से कम एक मीटर दूर पे फेकने से मिट्टी में बिना फसे वहां काम करने वाले लोग पसकते हैं इतना ही नहीं, खोदा हुआ जगह के आसपास किसी भी गाड़ी को आने से रोकना है गाड़ी को थोड़ी दूर में रोकना ही सब के लिए सुरक्षित है गड़े में उतर कर चैड़ने के लिए सीडियों का इस्तमाल करना जरूरी है क्यों सर गड़े को उपर से नीचे के तरफ तेड़ा कोद रहे हैं? ओ, मुझे मालूम, पिछले साइड पर काम करते वाक मेरे साथ काम करने वाले साथी गड़े के अंदर दिवार को सीधा कोद रहा था जिसके वज़े से एक बार मिट्टी फिसल कर उनके उपर ही पड़ गया बचाओ, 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 बचाओ इसलिए वैसे जगे पर मिट्टी की डर से बचने के लिए गड़े की दिवार को तेड़ा कोद रखे है ठीक कहा आपने, इस तरह कोदने से कुछ नहीं होता है इतना ही नहीं, उसके नीचे से सुरक डालना गलती है मतलब अंडर कटिंग करना गलती है अगर पहले ही कंस्रक्शन के लिए कहीं खोद कर हुआ हो तो अपने सूपरवेजर को पूछ कर सुरक्षा नीएम से काम करना बहुत जरूरी है नहीं तो पास वाले कंस्रक्शन को हानी पहुंच सकती है उचे जगग पर सावधान से रहने के बारे में मैंने आपको बताया इन जैसे उची जगग पर चाणने के लिए हम जिसका प्रयोग करते हैं उसका नाम है स्काफोल्ड उधर सावधान से काम करने के बारे में मैं आप लोगों को बताता हूँ आईए ऐसे scrub fold को यरट करने के लिए construction site में विविद मित्र रहते हैं सिर्फ वे लोग ही इसे यरट करना चाहिए ऐसे scrub fold में tag system होता है उसके बारे में किसी को मालूम है क्या? मालूम है सर, अगर उस scrub fold में लाल रंग tag है तो उस पे दूसरे लोग चटना मना है सिर्फ एरक के लोग चट सकते हैं, यही उसका आर्थ है सर ठीक कहा आपने तो फिर हरे रंग में tag रहे तो उसका आर्थ क्या है? मालूम है सर, उसका full इस्तमाल करने के लिए तयार है सर बिल्कुल ठीक कहा अगर आपको काम करते वक्त इसमें कुछ गलती लगा तो इंजिनेर को बुला कर इसके बार में बताना चाहिए वहां के उसको ठीक करेंगे अन्य लोग उसे ठीक करना गलती है देखें क्या? अंदर के जैसे स्क्रब फोल में हर 6 मीटर के बीच में अच्छी तरह से स्ट्रक्चर बाढ़ना जरूरी है देखें इस स्क्रब फोल में हम खड़के काम करने के लिए स्क्रब फोल बोर्ड इस्तमाल करना चाहिए और उसमें चर्ब के उतरने के लिए हमें सीडियों का इस्तमाल करना चाहिए उधर देखिए, बाजु में काम करने वाले न गिरने के लिए रक्षन देते हुए mid trail या top trail रहना चाहिए देखा, वह काम करते वक्त फीचे आया है, पर वह न गिरने के लिए वहां रखा हुआ top trail और mid trail रक्षन देती है वो क्या है सर? खुनसा वो, वही है mobile scrap fold उस mobile scrap fold के नीचे चार चक्का होने के कारण ये एक जगह से दूसरी जगह को आसानी से चाह सकते है देखो, वह आदमी उसे कैसे रोक रहा है उस scrap fold के नीचे stopper को इस्तमाल करके रोक रहा है ऐसा करना गलती है कोई आदमी उपर काम करने के वक्ट scrap fold को चलाना गलती है सिर्फ scrap fold ही नहीं साइट में हम लोग CD यां भी इस्तमाल करते हैं उसे इस्तमाल करते वक्ट कैसे सुरक्षित रहा है इस बारे में हम लोग खुच जा के देखते हैं चलिए मेरे साथ वहां देखिए वह क्यों गिर गया क्योंकि हमें कभी भी CD को 1-4 में जुका के रखना चाहिए वही ठीक है वह क्यों गिर गया क्योंकि वह CD अच्छी लक्डी की बनी हुई नहीं है इसलिए अच्छी लक्डी से बनाया हुआ CD ही हमें इस्तमाल करना चाहिए टूटी हुई सीडियों को इस्तमाल करना भी गलती है ऐसे चीजों के उपर सीडि को रखके उपर चड़ना गलत बात है हम जो सीडियी प्रयोग करते हैं वो वर्क प्लाटफॉर्म के उपर ये एक मीटर ज्यादा रहना बहुत जरूरी है उदर देखिए वो जो कर रहा है वही सही है सीडियी को फिसले मिना रखने के लिए रस्टी से बाढ़ना जरूरी है वहाँ देखिए वह बाढ़ने के समय नीचे एक आदमी पकड़के खड़ा हुआ है सीडी को रसे से बानने के वक्त नीचे एक आदमी सीडी को पकड़ कर खड़ना जरूरी है बलकि सीडी में चड़ने के वक्त रंच को पकड़ कर संभाल के चड़ना चाहिए वही ठीक मार्ग है सीडीयों को फ्लाट सर्फेस पे रखके चड़ना ही सुरक्षित है इतना ही नहीं, येलेक्ट्रिकल खंबे के नीचे लोह की सीडी यूज़ करना गलत बात है सर वहां क्यों क्रेन को उपयोग करके काम कर रहे हैं? अच्छा वो, कभी-कभी वूची बिल्डिंगों पर स्क्रफोल का प्रयोग नहीं कर सकते इसलिए क्रेन का उपयोग करकर आदमियों को पहुंचाते हैं वहां कैसे सुरक्षन लेकर काम करते हैं जानने के लिए वहीं जाकर देखते हैं ऐसे क्रेन के केज में काम करने के वक्त केज के चारों और क्रेन के हुग को लगवाना जरूरी है बस इतना ही नहीं वहां काम करने के वक्त safety belt को crane के hook को बादना जरूरी है उसी तरह एक tagline को इस cage के साथ बाद कर सुरक्षित से काम करना चाहिए अब तक सब जगह पर किस तरह सुरक्षित से काम करना है इस बारे में बोल चुका हूँ और अब किन किन जगहों में कैसी material और equipment इस्तमाल करना है इस बारे में आप सब लोगों को बताता हूँ सुनिए साधारन में construction site पर चीजों को यंत्रों के सहायता से एक जगह से दूसरी जगह को ले जाते हैं हातों से चीजों को ले जाना अच्छी बात नहीं है फिर भी कुछ आवश्यक समयों में हातों से चीजों को ये जगह से दूसरी जगह पर ले जाते हैं ऐसे स्तितियों में कैसे सावधान से काम करना है मैं आपको अच्छी तरह से समझाता हूँ उदर देखिए हातों से वे लोग चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जा रहे हैं ऐसे समय में कैसे सुरक्षित रहना है मालूम है क्या? उस आदमी की तरह किसी भी चीज़ को एकदम कमर चुका के उठाना गलत है उधर देखिए उनकी तरह किसी भी चीज़ के पास अपने पेर को रखना जरूरी है उसके बाद अपने हातों से उस चीज़ को कवर करके बलबूति से पकड़ना है इतना ही नहीं उस चीज़ को अपने उंगली से नहीं बलकि हात के गृप से समालना है उसके बाद अपने पीट को सीधे रखकर सास को अंदर लेकर चीज को उठाना है किसी भी चीज को उठाते वगद उसके पूरे वजन को अपने पैर में समालना चाहिए पीट से नहीं उसके बाद उस चीज को अपने शरीर से लगा कर एक जगह से दूसरी जगह को ले जाना चाहिए कुछ समय में ज्यादा वजन के चीजों को उठाने के लिए कम से कम चार या पांच लोग मिलकर ही उन चीजों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना चाहिए किसी चीज को उठाने से पहले जाने वाले रास्ते को साफ रखना जरूरी है और उस चीज को कितनी दूर पहुंचाना है इस बारे में पहले ही हिसाब करना चाहिए उस चीज को उठाने वाले सब लोग ये की हाइट रहना अच्छा होगा क्रेन इस्तिमाल करके उठाते ही न, उस वक्त सुरक्षित से कैसे रने सर बोलता हूँ, एक जगग से दूसरी जगग को चीज़ों को पहुंचाने के लिए हम क्रेन इस्तिमाल करते हैं उस समय कैसे सावधन रहना है जानने के लिए उधर जाकर देखते हैं चलिए देखिए क्रेन द्वारा एक चीज को उठाने के समय चीज के नीचे उसका मूमन नियंत्रन करने के लिए जरूर एक टाग लेन बादना चाहिए कुछ खत्रा नह रहने के लिए क्रेन का स्लिंगिंग केपैस्टी लोड से भी ज्यादा रहना चाहिए वैसे भी उसके नीचे कोई भी ना रहे तो अच्छा होगा इसलिए क्रेन द्वारा किसी भी चीज को उठाते वक आजू बाजू में किसी को भी ना रहना देना है उन्हें देखिए वे ठीक कर रहे हैं क्रेन द्वारा चीज को उठाने से पहले उसकी स्लीव्स ठीक ठाक है या नहीं देखना जरूरी है उदर देखिए ऐसे उपर उठाया हुआ चीज को अच्छी तरह से ठीक जगफ पर चोड़ने के बगार बीच में लटका कर चोड़ना गलत है वो आदमी कौन है सर? कौन वह? वो है क्रेन द्वारा चीजों को उठाने या निकालने के बारे में हाथ दिखाने वाला सिग्नल मैन उनके सिवा यह काम किसी को भी करना मना है वे लोग जरूर फ्लोरेसन जाकेट पहना चाहिए सिर्फ यही नहीं वहाँ देखिए उधर दो सिग्नल मैन है क्यों मालूम? ये क्रेन दो तिन बिल्डिंग के उस तरफ लोड को ले जाता है वहाँ पे दो सिग्नल मैन उस क्रेन के मूमेंट्स को कंट्रोल करते हैं उधर देखिए क्रेन जैसे यंत्रों को उन लोगों के बगैर कोई भी कंट्रोल करना गलत है उस साइट के बारे में पूरी जानकारी हुए सिगनल में ही सिगनल दे के काम करना है और क्रेन का हुक सेफटी लॉक से बंद करना अवश्यक है विद्युक्त की वज़े से आदमी को बहुत सारे वतंक पहुंच सकते हैं हमारे कंस्ट्रक्शन साइट पर विद्युक्त के द्वारा काम करने वाली यंत्र बहुत हैं इसलिए विद्युक्त से कैसे सावधन रहके काम करना है इस बारे में देखते हैं उदर देखिए, वहाँ एक red helmet पहना हुआ आदमी है न, वही electrician है Construction site में किधर भी, कौन सा भी electrical काम करने के लिए electrical वरखरी ठीक आदमी है अन्य लोग यह काम नहीं करना है site में जो भी electrical यंतर रहेगा, उन सब को बारिश से बचाने के लिए इस तरह cover करके रखना जरूरी है नुकसान को देख रहे हैं न, ऐसे wire को बाहर रखने से हमारे जान को ही खत्रा हो सकता है वो गलत कर रहा है काम करने वाले लोग दोफेर में electrical shit के अंदर जाकर चीजों को रखना या वहाँ पे सोना गलत है ऐसे काम को किसी को भी करना मना है और रास्ते में electrical wire रखना मना है ये गलत है, इस तरफ plug के बगएर electrical board में wire घुसाना गलत है और रात में उन्चाई में काम करने के वक्त halogen lamp इस्तमाल किया जाता है बल्ब जलते समय उसको एक जगह से दूसरी जगह को लाना गलती है वो आपके जान को खत्रा हो सकता है electrical mission को इस्तमाल करने के वक्त सब लोग electrical shock से बचने के लिए इस RCCB को इस्तमाल करना चाहिए सब विद्युक्तियंत्रों को यर्तिंग देना जरूरी है तब ही हम electrical shock से बच सकते हैं और लोह से बने चीजों को electrical wires के उपर से ले जाना गलत है आपने हमें व्रिद्युद से कैसे सावदान रहना करके बोल चुके है वैसे ही साइट में जो हर एक mission को कैसे सुरक्षन से इस्तेमाल करना है बोलिए जरूर सब लोग मेरे साथ आईए मैं आप लोगों को बताता हूँ देख लिया वह कैसे खत्रे में पड़ा इस तरह घूमने वाली परिक्रम पर काम करते समय टवल या मफलर पहनना गलत बात है वहाँ देखिए वह आदमी लकड़ी को काट रहा है ऐसे काम करते वक उस यंत्र को गाड़ से पूरी तरह बंद करना जरूरी है ऐसे यंत्र चलने के वक उसके उपर पढ़ना या उसको ठीक करना या सुरक्षन कवच को निकालना खत्रा दे सकता है और काम पूरा होने के बाद मिशन को स्विच ओफ करना बहुत जरूरी है और यंत्र चलने के समय उसको हटाना या लूब्रिकेट करना गलत है क्रेन, बिल्डर हॉइस्ट, विंच इस तरह के मिशनों को ओत्रेस पसन ही ऑपरेट करना है साइट में विविद रिती में कैसे सुरक्षित रहना है करके देखे हैं सिर्फ हमारी रक्षा ही बस नहीं है, हमारे चारों और भी सुब्र रखना है हम काम करने के जगह कैसे सुरक्षित से रह सकते हैं इस बारे में देखते हैं इधर देखिए, ये जगह कितना सुब्र है और इस जगह को देखिए चीजे इधर उधर पड़ी हैं ऐसा हो तो हम कैसे सुरक्षित काम कर सकते हैं तुम लोगों को कौन सा अच्छा लगता है और कौन सा बुरा लगता है। इसलिए इन सब को कैसे सुरक्षित रखना है इस बारे में देखते हैं। बगैर काम के चीज़ों को एक अलग जगग पर रखना चाहिए। ऐसे नहीं करना है। हमें पाइप्स, टाइल्स और चीज़ों को एक जगग पर जमा कर रखना चाहिए। और जमाये हुए चीज़ें हमारे हाथ को अपणना चाहिए। मतलब पांच फूट के उन्चाई तक ही रहना चाहिए। रास्ते में कौन से भी चीज़ को नहीं रहने देना है। ऐसे पिछले बिन नहीं रहने के लिए यंत्रों में डालने वाले तेल को नीचे नहीं गिरना है। गल्ती से गिर गया तो थभी साफ करवाना चाहिए। इस तरह की तंग से बचने के लिए मेखें जो जरुरुत नहीं है उन्हें निकाल कर एक जगह में डाल के रखना जरुरी है देखिए इस तरह आग न लगने के लिए जलाव साधनों को मतलब, पेट्रोल, डीजल को अलग जगह में रखना सब के लिए सुरक्षित है और इस तरह की साधनों से दूर रखना भी अच्छा है इन जैसे जगह में चेतावनी बोर्ड रखे सबको सूर्चित करना अच्छी बात है हमारे कंस्ट्रक्शन साइट पर कंप्रेस्ट गैस इस्तमाल करते हैं ऐसे समय पर उस चीज को ठीक तरह कैसे इस्तमाल करना है इस बारे में देखते हैं कंप्रेस्ट गैस सिलिंडर को कभी भी सेफटी वाल्व कवर करके उसे सुरक्षित जगह पर बांधकर रखना है सिलिंडर को सीधा खड़ा रखना चाहिए Compressed Gas Cylinder को उसके लिए बनाया हुआ Cylinder Cards या Hand Trucks के सहाई से ले जाना चाहिए Cylinder को देखभाल से ले जाना चाहिए और उसके Safety Valve Covers ठीक तरह से बंद रखना चाहिए Compressed Gas Cylinder को खीचना या डखेलना नहीं चाहिए Cylinder को ले जाने के वक्त कुछ लीख है या नहीं जानने के लिए साबुन के पानी का उपयोग करना चाहिए Cylinder को अती सुरक्षित से एक जगक पर रखना चाहिए Cylinder को हवा के जोके से गर्मी और आग जैसे चीजों से दूर रखना अच्छी बात है खाली सिलिंडर को पूरी सिलिंडर से अलग रखना चाहिए खाली सिलिंडर को पहचानने के लिए MT सिलिंडर करके बोड रखना चाहिए इसी तरह पूरी सिलिंडर के पास भी फुल सिलिंडर करके बोड रखना चाहिए मिरून कलर है तो वह असेटलन गैस सिलिंडर ISI channel हुआ regulator और host को ही इस्तमाल करना चाहिए ठीक तरक का tag या label नहीं हो तो वह cylinder इस्तमाल नहीं करना है अगर फिर भी आग लग गया तो उस दुरगटना से बचने के बारे में अब आपको बताता हूँ Construction site पर fire accident अगर हुआ तो जल से जल fire controllers उपयोग करना अवश्य है इस बारे में बताता हूँ आग लगने का तीन मुख्य कारण होते हैं fuel जैसे चीज, oxygen और बहुत सारा गर्मी ये तीन मुख्य कारण होते हैं इन तीनों के कारण से आग लग सकती है इन तीन में अगर येग न हो तो आग नहीं लग सकती है इसी तरह आग लगने के वक्त हम अगर किसी एक को कम कर दें तो आग बुच सकती है आग को बुजाने के वक्त इन चीजों को ध्यान में रखने से आग को आसानी से रोप सकते हैं मामूल से आग को क्लास A, क्लास B, क्लास C, क्लास D करके चार विधानों में बोल सकते हैं लकडी, कपड़ा और कागस पे लगने वाले आग को Class A करके बोलते हैं मोम जो आग में जल्दी से पिगल सकती है और डीजल, पेट्रोल जैसे तेल के वज़े से लगने वाले आग को Class B बोलते हैं असिटलिन और LPG ग्यास से उगने वाली आग को Class C बोलते हैं Potassium, Magnesium जैसे केमिकल से उगने वाले आग को Class D करके बोलते हैं A, B, C के वज़े से आग लगे तो हमें कैसे नियंतरन लेना है इसके बारे में मैं आप लोगों को बताता हूँ साइट में आग रोकने के लिए इस तरह के लाल रंग के सिलिंडर आप देखे होंगे Dry Chemical Powder से भरा हुआ इस Fire String Wisher के द्वारा Class A, B, C से उगने वाली आग को आप रोक सकते हैं Fire String Wisher को उपयोग करने के लिए पहले Safety Clip को निकाल कर इस Plunger को दबाना चाहिए उसके बाद इस होस के जरिये एक सफेद रंग का पाउडर बाहर आएगा उस Powder को आग के उपर इस तरह मारना चाहिए यह Powder आग के आसपास Oxygen को कंट्रोल करकर आग को बुजाती है बस इतना ही नहीं, Foam Extinguisher के जरिये भी हम आग को बुजा सकते हैं ऐसे Extinguisher को डीजल और पेट्रोल से उगने वाली आग को बुजाने के लिए उपयोग करते हैं ऐसे Extinguisher को उपयोग करने के लिए इस Safety Pin को निकाल कर उसके बाद Plunger को दबाना चाहिए और होस के जरिये Foam निकल के बाहर आती है इस Foam को आग के उपर मारने से Oxygen Control होकर आग बुज जाती है और Carbon Dioxide Extinguisher को भी आग को बुजाने के लिए उपयोग करते हैं ऐसे Extinguisher को B और C से उगने वाली आग को बुजाने के लिए उपयोग करते हैं Safety Pin को निकालने के बाद इस Knob को खोलना है इस Horn के जरिये CO2 मतलब Carbon Dioxide बाहर आकर आग से मिल जाती है इससे Oxygen Control होकर आग बुज जाती है आग को रोपने के वक्त सबसे पहले हमें मुख्य नियमों को ध्यान में रखना है पहला Electrical Missions में आग लगने पर आग रोपने के लिए पानी नहीं उपयोग करना है Electric Shock लगने की खत्रा है दूसरा Class ये आग को रोपने के लिए पानी और मिठी का उपयोग कर सकते हैं तीसरा Stingwisher को हवा मारने के तरफ उपयोग न करना है ऐसे करने से यह Chemical Powder आग को बिना लगे हवे में मिल जाता है चावथा CO2 Cylinder यूज करने के वग, Cylinder बहुत ठंडा रहता है इसके वज़े से Cold Burn होने की खत्रा है इसके वज़े से Cylinder के Metallic Pats पे बिना हाथ लगये उपयोग करना है Fire Stingwisher को खोलने के वग, शरीर से दूर रखकर खोलना हमारे लिए सुरक्षित है नहीं तो Cylinder के Pressure के वज़े से Cylinder का Cap हम पर लगकर चोट दे सकती है आग लगना शुरू होते वक्त उसको बुझाना आसान है इसलिए आग लगते ही Fire Stingwisher को लाके आग को उसी वक्त बुझा देना बहुत जरूरी है अगर ना बुझा सके तो अपने उपर अधिकारी को बुला कर बताना जरूरी है अभी तक सावधान से काम करने के बारे में मैंने आपको बताया इस Construction Site पर नए नए आये हुए लोगों को कैसे काम करना है बोलता हूँ सुनिये सब लोगों को सावधान से काम करना है अगर यहां पूरी तरह से इलाज ना हुआ तो हस्पता ले जाके इलाज करवाएंगे वो आदमी गलत कर रहा है चोट लगने पर किसी ना किसी दवा को लगाना गलत है ऐसे वक्त पर First Aid Center को जाना चाहिए हमें सुरक्षिता से काम करना चाहिए ये गलत है कंस्ट्रक्षन साइट के अंदर दारू पीना, सिगरेट पीना मना है और साइट के अंदर किसी भी गाड़ी को 20 किलोमेटर से ज्यादा चलाना मना है देखें क्या गाड़ीयों को फीचे लेते समय अच्छी रिवस होरन लगाना जरूरी है ये गलत है किसी भी हालत में रुके हुए गाड़ी की नीचे सोना खत्रा हो सकता है कंस्ट्रक्षन साइट में परमिशन दिया हुआ आदमी ही गाड़ी चलाना है और कोई चला नहीं सकते ट्राक्टर टायर गाड़ पे बैटना या ट्राक्टर के लिंक पे बैट कर जाना या खड़े होकर जाना गलत है ऐसे करना गलत है साइट में खतरनाक चीजों से खेलना या उससे दूसरों को भगाना गलत है अब तक मैं आप लोगों को construction site पर कैसे सावधाने से काम करना है और मशीनों में सुरक्षित से कैसे काम करना है इस बारे में बता चुका हूँ इन चीजें को ध्यान में रखकर आप लोगों को सुरक्षिता से और सावधान से काम करना है अब तक मैंने सावधान से काम करने के बारे में कहा अब तुम लोग जिस जिसको जो जो काम दिया हुआ है उस काम को ध्यान से करना शुरू करो बहुत शुप्या साजी आईए मैं आपकी ही इंतिजार कर रही थी काम पूरा हो गया ना आज का काम कैसा लगा बहुत अच्छा लगा आज हमें सुरक्षा के बारे में सिखाया वो मेरे लिए बहुत फ़ादा है पापा मेरे लिए चॉकलेट लाने वाले ते ना लाए क्या हाँ देखे आया इस सब तेरे लिए पापा एच चॉकलेट बहुत अच्छे है झाले बहुत अच्छे झाले यच्छा बहुत अच्छा लिए है